Hi everyone, welcome back to my channel. I am Anita and uh, I am back with a new video. So uh, आज हम बताएंगे आपको Acrylic Nail extension के बारे में एंड uh, आपको मैं कुछ प्रोडक्ट के बारे में भी बताऊंगी जो आपके लिए अच्छे हैं, ठीक है। सो, काफ़ी बिगनर्स हैं या काफ़ी ऐसी uh, मतलब जो है ट्रेनर होते हैं जो आपको बताते हैं कि आपको ये वाला प्रोडक्ट लेना चाहिए या ये वाला नहीं लेना चाहिए। लेकिन लेकिन मैं आपको बता दूं, जब आप परचेज़ करते हैं उसको आप करने का तरीका सही नहीं होता है। कभी-कभी करने का तरीका भी सही होता है, कभी-कभी प्रोडक्ट अच्छा नहीं निकलता है। तो इन चीज़ों की जो इसमें जो आपको गड़बड़ होती है ना माइंड में, ये चीज़ें मैं आपके ये कंसेप्ट आपके मैं आज पूरा क्लियर करने आई हूँ। और आपको ये भी बताऊँगी कि कौन सा प्रोडक्ट बहुत बेस्ट है, कि कौन सा प्रोडक्ट अच्छा है, कौन सा नहीं है, या फिर बजट में या अफोर्डेबल में आप परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं आपके सारे कंसेप्ट मैं आपके क्लियर करूँगी। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, वीडियो को आगे मत करना या स्किप मत करना। तो वीडियो को क्या होता है, छोटे छोटे जो कंसेप्ट है वो आप बीच में ब्रेक कर दोगे तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे आप जो एक्रेलिक देख रहे हो, मैंने ये glam का लिया है और मोनोमर भी मैंने glam का ही लिया है। जो आप देख रहे हो यहाँ पे जो मैंने ब्रश लिया है, ये मैंने लिया है कैमलॉन का, और ये ब्लो बफ आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने nail टिप्स जो हैं वो भी मैंने glam के लिए। तो मैं एक बार बात बता दूँ, जो मैंने nail टिप्स दिए ये है लॉक नेल्स। अब इतना तो आपको पता होगा ही, आप अगर एक nail आर्टिस्ट हैं तो इसमें जो लॉक nail होता है ये हम परमानेंट nail एक्सटेंशन में यूज़ करते हैं, जैसे कि जेल हो गए या फिर एक्रेलिक हो गए, ठीक है। तो अभी हम कर रहे हैं एक्रेलिक और मैंने ले लिए lock nails from Glam. And अभी हम जो हम करेंगे, जैसे लॉक nail का आपको मैं बता दूं, जैसे लॉक nail का मतलब क्या है कि जैसे आपका अपना जो ने, नेचुरल nail होता है और जो हमारा एक आर्टिफिशियल nail होता है, इसके साथ हम क्या करते हैं, इसको दोनों को जोड़ते हैं। और जोड़ना कैसे होता है कि एक जो हमारी फ्री एज एरिया होता है जिसको हम कट कर देते हैं, जो नेचुरल nail का फ्री एज एरिया जिसको हमने कट कर दिया। अब मैं इसको आप देख रहे हो, मैं इसको जोड़ रही हूँ। किस तरह से जोड़ना है, जो इसका लॉक होता है इसको सेट करना होता है अपने नेचुरल nail के फ्रेंच फ्रेंच वाली साइड, ठीक है। तो इधर हम इसको आ, सेट करते हैं। तो उससे पहले मैं बता दूं, जब भी हम वफ करते हैं उसके ऊपर हम प्राइमर या फिर हम डिहाइड्रेट। सो गाइस मैं आपको बता दूं डिहाइड्रेट का काम क्या होता है। जैसे डिहाइड्रेट का मतलब आप जानते ही होंगे, जैसे डिहाइड्रेट का ही मतलब जानते होंगे, जैसे जो भी हमारे नेल्स के ऊपर मॉइस्चराइज़र होता है उसको थोड़ा लो कर देता है, पीएच लेवल को डाउन कर देता है। इससे क्या होगा, आपका nail के ऊपर जो भी वर्क होगा थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग बना रहेगा, ठीक है। तो उससे पहले मैंने क्या किया, इसको वफ किया, उसके बाद मैंने ये यूज़ किया। अब मैं, मैंने वफिंग की शायद वीडियो नहीं बनाई है, इसमें थोड़ी वीडियो लंबी हो जाती है, थोड़ा ये बेसिक कंसेप्ट मैंने इसमें नहीं डाले हैं, लेकिन जो एक्रेलिक का काम है मैंने वो पूरा इस वीडियो में बताया आपको। <clears throat> अब मैंने क्या किया है, शिल्स का जो है ग्लू लिया है। अब शिल्स का ग्लू मैंने कहाँ पे लगाया, सिर्फ जो लॉक है आप देख रहे हो जहाँ पे लॉक है वहीं पे मैंने शिल्स का ग्लू लगाया है एंड then मैंने इसको स्टिक कर दिया है, ठीक है। इस तरह से मैंने स्टिक करना है, आप देखिए ध्यान से देखना, आपने स्टिक करना है तीन से चार सेकंड इसको आप एक जगह पे रखेंगे तो ये अपने आप ही अपने सेट हो जाता है, ठीक है। तो आपने तीन से चार सेकंड इसको रखा और उसके बाद ये सेट हो गया।
सो nail अब लग चुका है, आप देख सकते हो बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, nail कट को कट करेंगे। तो ये मैंने ना यहाँ पे लिया है nail कटर, जो इसको हम कहते हैं टिप कटर भी कहते हैं, ठीक है, जो हमारे आर्टिफिशियल टिप टिप को कट करता है। ये आपने nail कट करना है अकॉर्डिंग टू your client. आप उसको पूछ सकते हैं कितना आपको रखना है और उसके बाद आपको कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मीडियम से थोड़ी ज़्यादा लेंथ रख रखी है। और ये आता है हमारे पास हार्ड बफर, इसके साथ हम क्या करते हैं, आर्टिफिशियल जो nail होता है इसको बफ करते हैं। अब हम थोड़ी सी लाइट शेप दे देंगे इसको। उसके बाद क्या करना है, हमने शेप देने के बाद इसको ऊपर से भी बफ करना है। अब ये वाली वीडियो जो थोड़ी है, थोड़ी सी आपको ध्यान से सुनना है। अब जो आप ये nail देख रहे हो, एक नेचुरल nail देख रहे हो और एक आर्टिफिशियल nail देख रहे हो, अगर आप इसको फील करोगे, अगर आप टच करोगे तो इन दोनों में ना आपको डिफरेंस पता चलेगा कि ये थोड़ा ऊपर है थोड़ा ये नीचे है। अब इन दोनों चीज़ों को आपको क्या करना है, मर्ज करना है, वफ करके मर्ज करना है। मतलब ए, एक ऐसा मर्ज, एक ऐसा इवन सा हो जाए कि जैसे लगे कि ये आपका अपना ही nail है। और इतने <clears throat> इतनी सफाई से होना चाहिए, इतनी अच्छे से होना चाहिए, उसके ऊपर जो आपका वर्क होगा बहुत ईजिली आप कर सकते हो। अगर ये ज़्यादा ऐसे ऊपर नीचे रहा तो आपका वर्क नेक्स्ट जो स्टेप होगा वो आप अच्छे से नहीं कर पाएंगे। अब जो वफ करना है, एक तो हमने बहुत ही स्मूथली वफ करना है, इतनी ज़ोर से नहीं करना है कि जो इनका क्यूटिकल वाला एरिया है या फिर इनकी स्किन का एरिया जो भी है वो हार्म हो, फिर आपका क्लाइंट को दिक्कत होगी, प्रॉब्लम होगी, वो नेक्स्ट टाइम आपके पास कभी नहीं आएगा। इसीलिए आपने धीरे धीरे वफ करना है और इस तरह से करना है कि ना तो पेन हो और बहुत अच्छे से हो भी जाए, ठीक है। अभी फ़िलहाल हम क्या कर रहे हैं, आर्टिफिशियल nail को ही वफ कर रहे हैं। कोशिश करनी है जो हमारा आर्टिफिशियल जो हमने nail लगाया है उसी को वफ करना है। पहले कहाँ से करना है, जहाँ पे लॉक लगा है वहाँ से, फिर धीरे धीरे करके हमने पूरा nail को वफ करना है, ठीक है। अब पूरे nail को वफ का मतलब ये है कि नेचुरल nail को वफ नहीं करना है, जो हमने नेल्स लगाया उसी को वफ करना है। अब मैं ये भी बता देती हूँ उसको वफ क्यों करना है। अगर आप उसको वफ करते हैं, जब हम एक्रेलिक का वर्क करते हैं, ठीक है, उसके बाद क्या होता है, ये बहुत ही स्टे करता है। जैसे आप एक्रेलिक को लगाएंगे, अगर नीचे सरफेस जो होती है वो रफ होगी तो एक्रेलिक ज़्यादा पकड़ा मतलब पकड़ के रहे, रखेगा अपने जो आर्टिफिशियल nail को, ठीक है। तो ये जो चीज़ें है ना, ये कंसेप्ट आपको कोई नहीं समझाएगा, ये ध्यान से आपको सुनना है। मैंने जो बोला है इस चीज़ को आपको करना भी है। जैसे आप अभी मैंने ये nail जो लगाया इसको मैंने पूरा वफ कर दिया और उसके बाद क्या किया मैंने सॉफ्ट बफर के साथ इसको सॉफ्ट कर दिया। अभी आप देख रहे होंगे ना इनका क्यूटिकल एरिया से ब्लीडिंग आ रही है, आप सोच रहे होंगे ये क्या किया, ये कुछ नहीं किया, ये कट किया है इनका क्यूटिकल एरिया। इनके बहुत ज़्यादा क्यूटिकल थे, जब हमने कट किया उसमें क्या होता है कभी कभी ब्लीडिंग हो जाती है, तो आप क्यूटिकल क्रीम लगा दो या फिर कुछ ऐसा लगा दो जिससे सॉफ्ट हो जाए, कोई दिक्कत नहीं होती, कोई ज़्यादा पेन नहीं होता है इसमें, इस, इतना सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, कभी कभी हो जाता है ऐसा, ठीक है। अभी क्या, अभी देख रहे हो आप, इन्होंने फर्स्ट टाइम ये nail एक्सटेंशन करवा रहे थे इसलिए ऐसा हुआ है। जब हम करवाते रहते हैं तो ये चीज़ें हमारी एरिया साफ़ रहते हैं। अब आप ये ध्यान से देखना, मैंने जब एक्रेलिक ब्रश लिया, इसको मैंने डिप किया मोनोमर में। आपका जो एक्रेलिक ब्रश है बहुत ही क्लियर होना चाहिए, बहुत ही साफ़ होना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें अगर आपकी साफ़ रहेंगी तो आगे वाला काम भी आपका सफाई से आएगा, ठीक है।
अब आप देखेंगे मैंने इसको तीन चार बार डिप किया, इसको अच्छा स्मूथ कर दिया, ठीक है। तो मैं बता दूँ ना, glam के प्रोडक्ट द बेस्ट प्रोडक्ट है। glam के जो नेल्स में आपका अगर प्रोडक्ट लेना है ना, अगर आपके पास अगर अच्छा बजट है तो आप एक बार glam का लेके ज़रूर देखना, बहुत ही अच्छा है यार। इसका मोनोमर इतना सॉफ्ट, इतना अच्छा है, मतलब आप दो दिन भी रख लो, आप एक बाउल में डाल के रखोगे ना, नेक्स्ट डे देखोगे ना वो ड्राई नहीं हुआ होगा। ऐसे आप नेचुरल कोई भी नॉर्मल ब्रांड का मोनोमर लेते हो ड्राई हो जाता है, लेकिन ये कभी नहीं होगा, ठीक है। इस तरह से मैंने क्या किया, मोनोमर के साथ एक्रेलिक मैंने glam का लिया था और मैंने इनको पिक किया एंड then अप्लाई किया। और उसके बाद देखिए आप कितना स्मूथली से मैंने ये बहुत ही स्मूथली मैंने ब्रश चलाया यहाँ पे। ऐसे ही आपने धीरे धीरे स्मूथ स्मूथ सा ब्रश चलाना है, ज़्यादा दबाव नहीं डालना, मतलब ज़्यादा पुश नहीं करना इतनी ज़ोर से कि वो नीचे पूरा मतलब ब्लेंड हो जाए। तो धीरे धीरे करके हमने क्या करना है, क्यूटिकल एरिया को थोड़ा सा छोड़ के हमने आगे से अप्लाई करना है, क्यूटिकल एरिया को टच नहीं करना है बस। अगर वो टच होता है ना तो बड़ा सी अजीब सा लगता है बाद में। तो ऐसे धीरे धीरे कर, करके हमने सेकंड बीड्स लेनी है। आप छोटी छोटी बीट ले सकते हैं, आठ नंबर ब्रश यूज़ कर सकते हैं। उससे क्या होता है, छोटी छोटी बीड्स आप उठाएंगे तो बहुत ही अच्छे से आपका अप्लाई होगा एक्रेलिक, ठीक है। इस तरह से हमने किया। अब हम नेक्स्ट बीड उठा, उठा रहे हैं और थोड़ा सा इसको आगे लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये साथ साथ में ड्राई भी होता जाता है, जैसे चार से पाँच सेकंड लेता है ये ड्राई होने में, ये सेट हो जाता है एक्रेलिक, ये अपने आप ही सेट होता जाता है। तो इसमें क्या करना है, आपको काम थोड़ा फास्ट करना है, लेकिन हाँ अगर आप करते रहेंगे तो ये आप करने लग जाओगे, इतना दिक्कत नहीं आएगी करने में। तो इसको हम जो दो से तीन सेकंड के लिए छोड़ेंगे तो ये बहुत ड्राई हो गया। अब ये ड्राई होने के बाद हम इसको फिर से बफ करेंगे, इवन करेंगे। अगर आपका काम अच्छा है ना, अगर आप जब इसको एक्रेलिक को यूज़ कर रहे हैं ना, अगर आप सफाई से काम करेंगे तो आपको फाइल करने में भी इतना टाइम नहीं लगेगा, ज़्यादा फाइल भी नहीं करना पड़ेगा। अगर आपने एक्रेलिक अच्छे से नहीं लगाया तो आपको बहुत ज़्यादा फाइल करना पड़ेगा। फाइल करते करते मतलब एक होता है ना, जैसे आपका क्यूटिकल, जो आपकी क्लाइंट का क्यूटिकल एरिया है, स्किन में भी हार्म हो जाता है, बाद में वो दोबारा नहीं आएगा। इसलिए प्रैक्टिस बोलती हूँ, प्रैक्टिस करो, इतनी करो कि मतलब आप क्लाइंट का काम अच्छा कर सको, ठीक है, मतलब उसको हर्ट ना हो। जैसे अभी आप काम कर रहे हैं, जैसे मैं, मैं बता रही हूँ आपको, जैसे मैंने इसको पफ किया, मैंने इतना ज़्यादा बफ नहीं किया। कुछ कुछ क्या होता है, जैसे आप क्यूट, जैसे आप एक्रेलिक अच्छे से, एक्रेलिक एप्लीकेशन अच्छे से नहीं करते हो, जैसे आपने क्यूटिकल एरिया पे ज़्यादा लगा दिया, फ्रेंच पे कम लगा दिया, ऐसे ऊपर नीचे होता है, फिर उसको वफिंग में बहुत टाइम लगता है, वफ कर करके आप थक जाते हो। तो ये ऐसा काम नहीं करना है, इसलिए बोलती हूँ बीड्स कम उठाओ, कम कम लगाओ, धीरे धीरे करो, हो जाता है, ठीक है, हो जाएगा। अब हमने इस तरह से हमने इनके साइड साइड से जो है कॉर्नर्स जो आप देख रहे हो, इसको हमने बफ कर देना है बहुत अच्छे से स्मूथली। और उसके बाद क्या करना है, ऊपर से भी इसको बफ कर देना है, थोड़ा सा इवन करेंगे, थोड़ा
इस तरह से यहाँ से भी ये पूरी बराबर हो गई, ठीक है, यहाँ से बराबर हो गई। अब हम इसको ऊपर से करेंगे, इवन करेंगे, ठीक है।
तो सेम वैसे ही करेंगे जैसे मैंने पहले दिखाया था आपको।
तो ये आता है सॉफ्ट बफ, इसके साथ हम क्या करते हैं फिर से इसको बफ करते हैं। इससे क्या होता है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा आपका nail के ऊपर से, जो आपने रफनेस देखी होगी ना बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। इसके ऊपर फिर से आप वर्क करते हो, बेस कोट या टॉप कोट लगाते हो, बहुत ईजिली लग जाता है, ठीक है। इससे बिल्कुल क्लियर हो जाता है जो छोटे छोटे पार्टिकल होते हैं। तो अभी आप देख रहे हो हो गया क्लियर।
सो, अभी हम कर रहे हैं ड्रिल मशीन का यूज़ और आप देख सकते हो क्यूटिकल एरिया पे हम ड्रिल मशीन का यूज़ करेंगे क्योंकि बफर के साथ क्या होता है क्यूटिकल वाली जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा हार्म हो जाती है। ऑलरेडी इनकी डैमेज हो गई है, मतलब जब हम क्यूटिकल को कट करते हैं तब भी थोड़ा सा रिमूव हो जाता है स्किन और उसके बाद हम बफ करेंगे तो बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है। तो क्लाइंट को ऐसा नहीं करें कि वो नेक्स्ट टाइम ना आए, तो इस ऐसा काम करें कि वो दोबारा भी आपके पास आए। तो इसलिए इनको पेन ज़्यादा होगी, इसलिए हमने क्यूटी इधर ड्रिल मशीन का यूज़ किया है। तो आप याद रखें कभी भी जब भी आप एक्रेलिक की एप्लीकेशन करें तो क्यूटिकल एरिया से बिल्कुल अटैच करके बिल्कुल मत करें, थोड़ा सा छोड़ के करें क्योंकि ईजी रहेगा आपके लिए भी और आगे वर्क एप्लीकेशन भी साफ सफाई से होती है, अच्छे से होती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसका यूज़ किया है, उसके बाद मैंने सॉफ्ट बफ के साथ इसको बफ कर दिया है। सो, उसके बाद जब कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद हम करेंगे बेस कोट, यहाँ पे शिल्स का यूज़, और बेस कोट के बाद जो भी इनको कलर करना होगा वो हम करेंगे। आ, पहले हमें बेस कोट लगाना है। इससे क्या होगा बिल्कुल जो भी आपके छोटे छोटे पार्टिकल हैं वो स्मूथली हो जाएंगे, स्मूथ हो जाएंगे और ऊपर से भी स्मूथ हो जाता है। इसके ऊपर जो भी वर्क आप करते हैं बहुत ही एक क्लियरली काम होता है, बहुत अच्छे से काम होता है, सफाई से काम होता है और बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा nail इनका। तो ऐसे इसीलिए हम बेस कोट इनको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद इसको क्योर कर देंगे हम 60 से या फिर 120 सेकेंड। और फिर हमने ले लिया टॉप कोट। अभी इनको कोई भी कलर नहीं लगाना है तो हम इसको टॉप कोट भी लगा देंगे। तो टॉप कोट के साथ ये बिल्कुल कवर हो जाएगा। और उसके बाद अगर आप ये चाहें तो दोबारा से अप्लाई भी कर सकते हैं nail पेंट, और नहीं चाहें तो ऐसा भी रख सकते हैं, ऐसे भी ये न्यूड में अच्छा लग रहा है। तो अभी हम यहाँ पे टॉप कोट यूज़ कर रहे हैं शिल्स का ही, और उसके बाद हमारा नेल्स कंप्लीट हो जाता है। और याद रखना आपके जब क्यूटिकल के लिए आपको एक क्यूटिकल ऑयल लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जैसे हमने क्यूटिकल कट किया है आप देख सक देख सकते हो कि थोड़ा सा इनको ब्लीडिंग भी हुई है, तो इसलिए आपको क्यूटिकल ऑयल लगा के ही क्लाइंट को भेजना है, क्योंकि थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा क्यूटिकल तो पेन इतनी नहीं होगी। तो इस तरह से मैंने क्यूटिकल ऑयल लगा दिया है और अभी थोड़ी देर के बाद इनको जितना भी तो, जो थोड़ा बहुत पेन हो भी रहा होगा बिल्कुल वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा नेल्स इस तरह से कंप्लीट होता है। इस तरह से आपको भी nail करने हैं और कोशिश करनी है, कोशिश करते रहोगे तो बहुत अच्छे से आपका वर्क होना स्टार्ट हो जाएगा। अच्छे से मतलब जैसे करते रहोगे प्रैक्टिस तो हो जाएगा। और चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगी। एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड कमेंट में भी बता देना कैसी लगी वीडियो। और bye, thanks for watching, bye bye.